इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Sarasone M Tablet is used to treat irritable bowel syndrome, यानि की symptoms include abdominal pain, cramping, bloating, and diarrhea or constipation. यह पेट में दर्द और एंठन से राहत देने के लिए मांस्पेशियों में अचानक होने वाली एंठन को रोकता है. यह पेट की परेशानी को कम करने के लिए आसानी से गैस पास होने में मदद करता है. Sarasone M Tablet is taken without food in a dose and duration is advised by the doctor. Dose आपकी condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी. डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें. अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं, तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है. अपनी हिल्थ के टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्यूंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं. सबसे सामाने साइड इफेक्ट ठकान, उल्जन, अनियंतरित शारीरिक गतिविधी, त्वचा पर रैश और ठीक से बोल ना पाना हैं. इनमें से अधिकान शस्थाई होते हैं और आमतोर पर समय के साथ सही हो जाते हैं. अगर आप इनमें से किसी भी साइड इफेक्ट को लेकर चिंतित हैं, तो अपने डॉक्टर से बात करें. इससे चक्कर आने और नींद आने जैसी समस्याएं आ सकती हैं. इसलिए जब तक आपको यह पता न चल जाए कि दवा आपको किस प्रकार से प्रभावित करती हैं, तब तक ड्राइविंग या मानसिक एकाग्रता की आवश्यक्ता वाली कोई भी गतिविधी न करें. यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे आपको अधिक नींद आ सकती है. लाइफ स्टाइल में परिवर्तन जैसे फाइबर युक्ट डाइट, ऐसे भोजन जो आपके लक्षनों को बढ़ा सकते हैं, उनके सेवन से बचना, अधिक फ्लूइट का लेना और नियमित व्यायाम से बहतर परिनाम पाने में आपको मदद मिल सकती है. इसे लेने से पहले, अगर आपको किड्नी या लिवर से सम्बंधित कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए. अगर आप गर्भवती हैं, गर्भधारन की योजना बना रही हैं या स्तनपान करवा रही हैं, तो भी आपको अपने दॉक्टर को बताना चाहिए। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल को क्लिक करें। धन्यवाद।